निट परिक्षा को लेके पूरे देश में शवाल उठा है और तमाम बच्चे जो इस रिजर्ट से निराश हैं वो सुप्रीम कोट या दूसरी अदालतों की तरफ रुख कर चुके हैं लेकिन हम कहें कि पहली बार किसी गुरू ने सुप्रीम कोट की तरफ रुख किया है और फिजिक्स वाला नाम से जो कोचिंग है उसके जो गुरू अलग पांडे हमारे साथ हैं गुरू जी को पहली बार कस्ट हुआ है जी पहले तो मैं बता दूँ आज मैं फिजिक्स वाला को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा हूं मैं अलग पांडे हूं इस देश का एक आम शिक् की तरह आया हूं पहली चीज़ दूसी चीज़ यह है कि अभी जो हमारा जो प्यायल है वो आज मेंशनिंग ले गया था आप देखते हैं कल लिस्टिंग हो जाएगी मुस्ट प्रॉब्ली उसकी कल लिस्टिंग हो जाएगी तो उसमें पेपल लिक का मुद्दा भी है और ग जागना पड़ेगा इस चीज़ में अब बच्चे रोड पर आके प्रोटेस्ट कर रहे हैं और एंटी अभी भी शान थे एक प्रेस कॉंफरेंस की उसके अंदर भी बच्चों के लिए कोई सिंपथी नहीं थी कोई प्यार भी नहीं दिख रहा था अब वो बोलेंगे हम कोई प्रेजिडेंस नहीं पहले कभी नहीं आपको एक नोटिस निकालनी चाहिए थी ना कि हमने इस बार गेस नंबर बाटे इनिन बच्चों के इनिन सेंटर बाटे इस बेसे से बाटे ऐसे वरिफाई किया और किसी के सेंटर पर दिक्कत हुई है तो हमें बताओ पोटल ख हैं आप इतने रियाक्टिव हैं कि इतना शोर चाहिए आपको तब एक छोटा ता स्टेटमेंट आता है कि इस वर्ष कुछ सेंटर बे बच्चों का समय का नुकसान हुआ नॉर्मलाइजेशन लगाया है एपक्स कोड का फैसला है हमने साथ सौने साथ सौटा नंबर बच्चों को दिये हैं अपने मांग क्या किया अपनी अच्छा में दो दिमांड है पहली कि यह जो एंटिय की कमिटी हमें यह नहीं चाहिए हमें ऑनरेबल सुप्रीम कोड की तर करें इस नंबर का पूरा जीब समुद्दा इसकी विजाज करें और जब तक इसकी रिपोर्ट नहीं आती है और रिपोर्ट जल से जल लेकिया है तब तक काउंसलिंग को इस थगित करें क्योंकि एक बार कांसलिंग शुरू हो गई तो बच्चों का वरुसा उठ जाएगा पच्चे रोड पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं मैं उनसे बहुत माना कर रहा हूं कह रहा हूं पीस्विल प्रोटेस्ट करें पर यह चीज़ अब देखनी चाहिए सबको लेकिन सवाल ये भी है कि हर साल रिजल्ट निकलता है आपने देखा होगा हर साल एक अंबार लग जाता है देश का नहीं बनता है priority पर नहीं आता है KLS रहते हैं लोग संस constante नहीं है लोग education कहया रहा हूं ? लर्ट कर आया सबको पता है कि पेपर माफिया है लॉट ये वा लीक होता है सॉल्वरT 1 माफिया है सॉल्वरा राक यह सबको पता है नाम पता है लोगों को connection पता है लोगों को कोई action नहीं लेता इस देश के अंदर acceptance आ गया है कि हाँ पेपर माफिया होते हैं पेपर इतने का मिकता है rate पता है लोगों को एक solver का rate पता है लोगों को कि 10 लाग रुपे में यहाँ पेपर दिलवा सकते हो इतनी rank आ जाएगी सारी चीज़े इतनी clear है उसके बाद 720 में से 720 नमबर है All India Rank 1 है मैं तो उसको publish कर सकता था ना मैं किसी को नहीं बढ़का रहा हूँ मैं री नीट के लिए भी यहाँ पर जाकर आचिका नहीं डाली मैंने का it is worth the honorable supreme court to decide ना वो बच्चे बाकी बच्चों को grace क्यों नहीं दिये एक बच्चा जिसको 720 कभी नहीं मिल सकते किसी एक्जाम में उसको 720 दे दिया अब वो चला जाएगा किसी अच्छे कॉलेज में एक बच्चा 640 अपनी मेनत से लाया है वो उससे अदर deserving था उसको government medical college नहीं मिलेगा तो यतनी चीज़े अनफेर हुई हैं आप पस option क्या बच्चे हैं honorable supreme court decide करें जो बच्चे रीनीट रीनीट की डिमांड कर रहे हैं और वो यही कह रहे है कि option क्या बच्चे है अब इसके बच्चे ऐसे भी है जो बदमाशी कर रहे है रीनीट की डिमांड करें मेरा कहना यह it is for the honorable supreme court to decide what next has to be open 705 बच्चे के नंबर आये हैं वो पेरेंट भी मेरे office में आये थे कह रहे थे इस नंबर पे इसको कितना अच्छा college मिल सकता था 705 कोई college नी बोला है आप सही लड़ाई लड़ा है तो जिनके अच्छे नंबर आने वाला बच्चा भी खुश नहीं क्योंकि rank बहुत पीछे गई उसकी तो साफ है कि सवाल बहुत बड़ा है और सवाल NTA के साख पर है और यही वज़ा है कि सुप्रिम कोट पर अब सारा दारोंदार है कि सुप्रिम कोट इस मुद्दे को किस तरह से सुल जाता है क्योंकि लाखों बच्चों के भवी से का सवाल यहां खड़ा हो गया है विडियो जनी संजीव के साथ अख्लेस रहा है रिपब्लिक भारत